हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है SupriyakitchenTV पे। आज हम एक बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीके से Maggi बनाने जा रहे हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे vegetable maggi बनाने जा रही हूँ। चलिए इसके लिए क्या-क्या लगता है और इसे कैसे बनाते हैं देखते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे एक बड़ा पैकेट Maggi लिया हुआ है। आप चाहे तो कोई भी Maggi ले सकते हैं। ये सिर्फ मैं यहाँ पे देखिए इसका रेट है ट्वेंटी सेवन रुपये। आप जो भी Maggi पाँच रुपये या दस रुपये का भी Maggi ले सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे वेजिटेबल भी लिया हुआ है, एक बारीक कटा हुआ प्याज और एक थोड़ा सा टमाटर, एक कटा हुआ टमाटर और दो हरी मिर्च कटे हुए, थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा यहाँ पे शिमला मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट लिया हुआ है। अगर आप चाहे तो इसमें गाजर वगैरह डाल सकते हैं, आप चाहे जो भी वेजिटेबल है डाल सकते हैं, क्योंकि ये vegetable maggi बनाने जा रहे हो तो आप वेजिटेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर गैस पर कढ़ाई रखकर उसमें थोड़ा सा दो चम्मच जितना है तेल डाला हुआ है। चलिए अब हम जो वेजिटेबल लिया है वो एक एक करके डाल लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे पहले प्याज डाल रही हूँ, बारीक कटा हुआ एक प्याज को। इसे अच्छे से भूनना होगा, थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक। देखिए, इसे अच्छे से भून लीजिए ताकि जो प्याज है उसका कच्चापन निकल जाए। और इसके बाद हम बाकी के भी वेजिटेबल डाल लेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पे जो हरी मिर्च कट कर लिया होगा बारीक वो भी डाल रही हूँ। उसके बाद जो लहसुन और अदरक का पेस्ट है वो भी डाल रही हूँ। इसे भी अच्छे से भूनना होगा ताकि जो लहसुन और अदरक का कच्चापन है वो निकल जाए। देखिए, अच्छे से पकने के बाद जो शिमला मिर्च और टमाटर है वो भी डाल लेंगे। देखिए, शिमला मिर्च को ज़्यादा मत पकाए ताकि उसका जो क्रिस्पीनेस है वो थोड़ा सा रहना चाहिए, इसलिए आपको उसको ज़्यादा नहीं पकाना है। और जो टमाटर है उसको भी पका लेते हैं अच्छे से। देखिए, आप चाहे तो अच्छे से पका लीजिए ताकि जो थोड़ा सा स्मूथ होने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। देख के डालना होगा क्योंकि Maggi में भी नमक होता है और जो Maggi मसाला है उसमें भी नमक होता है। देखिए, अब जो हमारा पक चुका है सभी वेजिटेबल, थोड़ा सा इसमें मैं हल्दी वगैरह डाल लेती हूँ। देखिए, कलर आने के लिए मैंने यहाँ पे हल्दी का इस्तेमाल किया हुआ है, थोड़ा सा कलर चेंज होने के लिए। उसके बाद आप चाहे तो इसमें गरम मसाला या Maggi मसाला है वो भी डाल लीजिए। देखिए, मैंने यहाँ पे एक पैकेट जो Maggi के साथ आया था उसका मसाला डाल रही हूँ। देखिए, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि जो मसाला है वो टमाटर प्याज वगैरह उसके साथ मिक्स हो सके। देखिए, अच्छे से पकाना होगा। इसके बाद आप इस थोड़ा सा इसमें जो है पानी डाल लेते हैं। मैंने आज जितना पानी चाहिए उतना, देखिए मैंने यहाँ पे एक कप जितना पानी डाला हुआ है। आप ज़्यादा भी आप देख कर डालना होगा कितना पैकेट में दिख-, दिखा होगा आपने, वहाँ पे पैकेट में दिया होता है ऊपर उन्होंने कितने Maggi को कितना पानी डालना है। देखिए, इसे पानी को थोड़ा सा पकाना देते हैं। इसके बाद मेरे पास एक और मसाला पैकेट है वो भी डाल लेती हूँ। इसमें पानी थोड़ा सा उबाल आने के बाद पानी में देखिए एक कुछ चीज़ को ढक कर रखना होगा आपको। देखिए कितना अच्छा सा पानी में उबाल आ चुका है। मैंने यहाँ पे दूसरा पैकेट भी डाली हूँ जो मसाला है उसका भी।
चलिए अब हम जो पानी में उबाल आ चुका है, अब हम Maggi डाल लेते हैं। देखिए Maggi को आप चाहे तो वैसे भी डाल सकते हैं, छोटे-छोटे टुकड़ों में भी डाल सकते हैं। अगर आप जैसा लंबे चाहिए तो आप ऐसा भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो-दो टुकड़े किया हुआ है। देखिए उस पैकेट में दो Maggi हो थे, इसलिए मैंने यहाँ पे दोनों का भी इस्तेमाल किया हुआ है। इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल लेते हैं और इसे अच्छे से पका लेते हैं। देखिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ऐसे ही पकाना है आपको, इसके ऊपर ढककर नहीं पकाना है। देखिए अच्छे से पका लीजिए। आप चाहे तो इसको टुकड़े टुकड़े भी कर सकते हैं ऐसे भी। देखिए आप चाहे तो ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप इसको ज़्यादा पानी भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा पतला चाहिए तो आपको, नहीं तो गाढ़ा चाहिए तो थोड़ा सा ही पानी डाल सकते हैं। देखिए अच्छे से पका लीजिए Maggi को, बहुत ही टेस्टी और देखिए देखिए कितना अच्छा सा स्मेल आ रहा है, बहुत ही टेस्टी बन चुका है हमारा जो Maggi है। देखिए अच्छे से पकाना होगा। कुछ लोग बच्चे होते हैं ना, वो वेजिटेबल नहीं खाते। अगर आप ऐसा बना के उनको वेजिटेबल Maggi बना के खिलाएंगे तो बहुत ही मज़े से खाएंगे बच्चों को। देखिए कितना अच्छा सा जो हमारा Maggi है पक चुका है, बहुत ही अच्छा सा स्मेल भी आ रहा है और बहुत ही टेस्टी बन चुका है हमारा जो Maggi है। देखिए आप गैस को भी ऑफ़ कर लेते हैं और इसे एक प्लेट में भी सर्व कर लेते हैं। देखिए बहुत ही टेस्टी बन चुका है। आप चाहे तो इसमें चीज़ भी डाल सकते हैं। देखिए देखिए कितना अच्छा सा जो हमारा Maggi है वो बन के तैयार हो चुका है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए अब हम मिलते हैं अगले।